वालेकुम आप देख रहे हैं Stitching with amna। सबसे पहले हमें एक ट्रायंगल तैयार करनी होगी जिसकी चौड़ाई दो इंच और इस तरह से निशान लगा के स्केल की मदद से सीधी लाइन लगाएँ और इसकी जो लंबाई ली है वो मैंने डेढ़ इंच पे इस तरह मार्क करूँगी और इस तरह स्केल की मदद से सीधी लाइन खींच के बिल्कुल लाइनों के ऊपर कटिंग कर लूँगी। ये देखें, फिर इसको डबल फोल्ड करूँगी। डबल फोल्ड करने के बाद सीधा करें और जो सेंटर की लाइन खींची है उसके ऊपर निशान लगाने के बाद एक तिरछी लाइन इधर वाली साइड को और दूसरी इधर वाली साइड पर निशान लगाकर बिल्कुल उसके ऊपर ऊपर कटिंग कर लें। हमारी ट्रायंगल जो है वो तैयार हो चुकी है। मैंने बुकरम का एक पीस दिया है जिसकी चौड़ाई 18 इंच और इस तरह से लंबाई तीन इंच ली है। इसको डबल फोल्ड करें और एक पौने इंच के ऊपर हम इस तरह से रखेंगे, स्केल की मदद से सीधी लाइन खींच देंगे। उसके बाद ट्रायंगल लेंगे, बिल्कुल ट्रायंगल के साथ साथ बिल्कुल हम निशान लगाएंगे। इस तरह से रखने के बाद इस तरह निशान लगा लेंगे और यहाँ पर कैंची की मदद से कटिंग कर देंगे इस तरह से। ये देखें, और अब आपने बुकरम को पाइंचे के नीचे बिल्कुल इस तरह से जो है वो आयरन कर देना है और एक पट्टी लेंगे जिसकी चौड़ाई मैंने तीन इंच ली है और नीचे रखने के बाद बिल्कुल बुकरम के साथ साथ सिलाई गुजारेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग कर देंगे इस तरह से और कटिंग करने के बाद दरमियान में हल्के हल्के कट लगाएंगे इस तरह से और इसको सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद कैंची की मदद से इसकी नोक जो है वो हम निकाल लेंगे। इस तरह से नोकें सारी निकाल लेनी है आपने बिल्कुल अच्छे तरीके से। उसके बाद आयरन करें और सीधी साइड की तरफ भी पलट कर आयरन कर लें फिनिशिंग के लिए। फिर यहाँ से हम थोड़ा सा मोड़ कर यहाँ पर तुरपाई कर लें या फिर आप सिलाई लगा लें। बुकरम का एक पीस लिया है जिसकी मैंने जो है वो चौड़ाई मैंने आठ इंच ली है, अठारह इंच ली है और डेढ़ इंच इसकी लंबाई है। इस तरह से मैंने फ़ोल्ड करके यहाँ पर इस तरह फ़ोल्ड करूँगी। फिर इस तरह से फोल्डिंग करेंगे इसकी। ये हमारे पास तैयार हो गई हैं। इस तरह की चार हम तैयार करेंगे। फैब्रिक ग्लू लेंगे, बिल्कुल नोक के ऊपर लगाने के बाद सारी नोक्स के ऊपर लगा लेंगे इसको। थोड़ा थोड़ा लगाना है, चिपक जाएगा उससे भी। फिर हम जो है वो इस तरह से वो जो हमने बनाई है एक, उसकी मदद से हम इस तरह से ऊपर रखेंगे। बिल्कुल नोक जो है वो आपकी इस वाली मगज़ी के ऊपर आनी चाहिए। इस तरह से फिर इसके ऊपर हम आयरन कर लेंगे इसको पक्का करने के लिए। एक और जो हमने मगज़ी बनाई है उसको उठाएंगे और ये देखें इस तरह से यहाँ पर फैब्रिक ग्लू लगाएंगे पहले, बिल्कुल लाइन में सीधा करके ग्लू लगाएंगे और उस मगज़ी को इस ग्लू के ऊपर ऊपर रखकर चिपका देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और एक्स्ट्रा कट करने के बाद बिल्कुल यहाँ पर हम सिलाई गुजार देंगे और चैनल को।